हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ मीना और स्वागत है आपका मेरे चैनल Mum's Bakery में। आज हम सीखेंगे हाफ के जी केक डेकोरेट करना। पहले हम क्रीम बना लेते हैं और हम बनाएँगे ये नियॉन ग्रीन कलर। तो हमने ये नियॉन जेल कलर लिया है और ये इसकी दो से तीन ड्रॉप ली है। हमें नियॉन ग्रीन कलर की क्रीम बनानी है, तो हमने ये जेल कलर इसमें डाल दिया है और ये एकदम हल्के कलर की क्रीम हम अपने उसमें यूज़ करेंगे केक में। आज बिल्कुल हल्के कलर के केक बनाएँगे हम। तो ये पाइपिंग बैग लिया है हमने और सारी क्रीम मैं इसमें फिल कर देती हूँ। और क्रीम कैसे बनानी है वो भी मैंने वीडियो में इस बताया है, तो आप मेरे चैनल पे जाके Whipped cream की वीडियो देख सकते हैं। तो हमने पाइपिंग बैग में सारी क्रीम फिल कर दी है और अब बनाएँगे हम पिंक कलर की क्रीम। तो हमने लिया है ये पिंक जेल कलर और इसकी एक ड्रॉप डालेंगे बस, क्योंकि बहुत ही हल्के कलर के केक क्रीम चाहिए हमें। तो ये लिया हमने आर इलेवन नोजल और इसको हमने पाइपिंग बैग में डाल दिया है और अब इसमें हम अपनी पिंक क्रीम फिल कर देते हैं। इससे हम अपने रोजेस बनाएँगे। तो सारी क्रीम हमने डाल दी है और अब बनाएँगे हम ये डिज़ाइन। जिसको भी मुश्किल आती है ना कि हमारे केक में शार्प एजेस नहीं आती, तो उनके लिए ये बहुत ही आसान ट्रिक है। बहुत ही आसानी से आप बना सकते हैं। और ब्रश को बिल्कुल हल्के हाथ से घुमाते हुए चारों तरफ से एक अच्छा सा डिज़ाइन बना ले। देखिए कितना सुंदर सा ये डिज़ाइन उभर के आया है। और ऐसे ही ऊपर से बना ले और याद रहे ब्रश ऊपर से एकदम साफ रखें। और चारों ये अपना पूरे केक के ऊपर ब्रश से ऐसे डिज़ाइन बना ले। ब्रश से एकदम आपकी मुश्किलें भी अब आसान हो गई कि हमारा शार्प एजेस नहीं आता केक में। तो ये बहुत ही अच्छी ट्रिक है। और अब बनाएँगे हम बॉर्डर। तो ये लिया है हमने सिक्स बी नोजल है ये, और इससे हम अपना बॉर्डर बनाएँगे। थोड़ा सा प्रेस करें और थोड़ा सा पीछे खींच लें, फिर थोड़ा प्रेस करें, फिर थोड़ा पीछे खींच लें। बहुत ही हल्के हाथ से अपना बॉर्डर बनाएँ। देखिए कितना सुंदर सा बॉर्डर उभर के आया है। बहुत ही आसान है ये बनाना और आप आसानी से अपने केक को डेकोरेट कर सकते हैं, ऐसे अपना बॉर्डर बना सकते हैं। तो ऐसे ही अपना सारा बॉर्डर ऐसे बना के तैयार कर लेंगे। तो देखिए पूरा बॉर्डर नीचे से बन चुका है। तो अब ऊपर से भी हम ऐसे ही बना लेते हैं। तो ऊपर से भी हम बना लेते हैं। देखिए थोड़ा सा प्रेस किया, फिर थोड़ा पीछे खींच लिया, फिर थोड़ा प्रेस किया और इस तरह से एक सुंदर सा डिज़ाइन हमारा निकल के आता है। और देखिए ये बॉर्डर लाइन बहुत ही प्यारी लग रही है। तो आप भी ऐसे ही अपना केक को डेकोरेट करें, सुंदर सा डेकोरेट करेंगे तो आपको भी अच्छा लगेगा। जब खुद को अच्छा लगता है ना, तभी सबको अच्छा लगता है कि हाँ मैंने कुछ बनाया। और अब हम बना लेते हैं फ्लावर। बाउंड्री हमारी पूरी हो चुकी है कंप्लीट और बहुत ही सुंदर बॉर्डर उभर के आया है। और अब हम बनाते हैं अपने rose flower. तो सबसे पहले हम हाइट देंगे, थोड़ा अच्छा सा बेस बना लेंगे यस ऊपर से, तो थोड़ी हाइट दे के फिर इसके बाद हम पेटल बनाना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए अब पेटल बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए एकदम आराम से हल्के से और उल्टा सी बनाते जाएं, उल्टा सी फिर उल्टा सी और उल्टा सी, और आसानी से आपका फ्लावर बनके रेडी हो जाएगा। जितना बड़ा चाहें आप उतना पेटल बनाते जाएं। और लास्ट में एक पूरी लेयर बना दे केक की एकदम। और अब इसको हम थोड़ी सी हाइट देंगे केक पे और इसको सेट कर देंगे इसके ऊपर। तो देखिए कितना आसान है ना बनाना। और अब आसानी से इसके ऊपर सेट कर दे, बस हो गया। और अब बनाएंगे हम इसके दोनों तरफ दो छोटू से फ्लावर, यानी कि दो छोटे छोटे फ्लावर। तो छोटी से इस पे एकदम छोटी छोटी पेटल बनाए, तो बिल्कुल छोटी छोटी पेटल ये मैंने बना दी है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी ज़रा से भी हेल्पफुल लगी है तो आप मेरी रेसिपी को लाइक करें और सब्सक्राइब करें मेरा चैनल, ताकि मेरी नई नई रेसिपी आपको मिलती रहे। तो हमने ये छोटा सा फ्लावर भी सेट कर दिया है और एक छोटा सा फ्लावर हम और बना लेंगे। तो उसके लिए हम छोटी सी हाइट देंगे इसको और आप इसकी पेटल बनाते हैं। तो देखिए बिल्कुल छोटी छोटी पेटल इसकी बना लेंगे। छोटी सी देखिए एकदम छोटू सा फ्लावर हमारा बन गया है और उसको भी हम सेट कर देते हैं। तो फ्रेंड ज़रूर ट्राई करें आप भी ये, अपने केक को अच्छे से डेकोरेट करें और अपने कमेंट मेरे साथ शेयर करें। अगर आपको ज़रा सी भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करें मेरा चैनल भी। तो अब बना लेते हैं हम ये पत्तियाँ। मैंने पाइपिंग बैग में थोड़ा दो से तीन ड्रॉप नियॉन ग्रीन कलर डाल दिया था और उसके बाद मैंने इसमें अपने ग्रीन कलर के whipping cream फिल कर दी थी और इससे ये इतने अच्छी पत्तियों का कलर निकल के आया है। Thanks friends मेरी वीडियो देखने के लिए।